जिन लोगों ने थर्टी फर्स्ट की इवनिंग ये सोचकर घर पर बिताई कि हम ओमिक्रॉन का टाइम है, बाहर नहीं जाएंगे, घर पर टीवी पर अपना फेवरेट Show देखकर ही अपनी इवनिंग को एंजॉय करेंगे, उन लोगों के साथ तब धोखा हुआ जब उन्होंने BiggBoss Show देखा। BiggBoss का न्यू ईयर ईव पर जो एपिसोड था उसे अब ट्रोल किया जा रहा है और salman khan को भी सोशल मीडिया पर लोग कॉल आउट कर रहे हैं कि अब इस Show को और कितना ज़्यादा बोरिंग बनाया जाएगा। आपको बता दें कि BiggBoss का जो latest एपिसोड है इसको पूरे सीजन का और पूरे BiggBoss के सभी सीजन का सबसे ज्यादा बोरिंग एपिसोड कहा जा रहा है सोशल मीडिया पर। आपको बता दें कि Show के इस एपिसोड में कई सारे गेस्ट आए थे जिन्होंने अपनी परफॉर्मेंस दी थी और salman khan की भी एनर्जी लो लग रही थी इस पूरे Show को होस्ट करते हुए। सबसे बड़ी बात, अनु मलिक, पलक तिवारी, जन्नत जुबैर ये सभी Show का हिस्सा रहे, लेकिन इन सभी के आने के बावजूद लोगों को ये Show कुछ खास एंटरटेनिंग नहीं लगा। लोगों ने इस एपिसोड को लेकर सोशल मीडिया पर अब BiggBoss मेकर्स को खरी-खरी सुनाई है। एक यूजर ने कहा कि पिछले साल न्यू ईयर के मौके पर BiggBoss ने कितना अच्छा एपिसोड बनाया था, लेकिन इस बार तो बहुत ही बेकार एपिसोड है। एटलीस्ट घर वालों से परफॉर्म करवाते तो भी अच्छा लगता। इससे अच्छा तो ये होता कि तुम लोग न्यू ईयर का जश्न ना मनाकर नॉर्मल एपिसोड दिखा देते, वो ज्यादा एंटरटेनिंग लगता। एक और यूजर ने कहा कि ये वेस्ट ऑफ टाइम है और दूसरे ने इस reaction को देखते हुए कहा कि मैं तो ऐसे बेकार एपिसोड के लिए अपना टाइम वेस्ट नहीं करूंगा। वहीं Show के मेकर्स पर एक बार फिर से इल्जाम लगा है शमिता के लिए पक्षपात करने का। Show के मेकर्स को कॉल आउट करते हुए कहा है लोगों ने कि शमिता को सब चांस मिलते हैं, वो घर के बाहर निकलती है, बाहर से एपिसोड देखती है, वो अपनी फैमिली से मिल लेती है, लेकिन दूसरे किसी भी कंटेस्टेंट को ये अलाउ नहीं किया गया। वहीं एक और यूजर ने कहा कि इस एपिसोड ने ये प्रूव कर दिया है कि BiggBoss का ये पूरा सीजन ही बड़ा फ्लॉप है। तो कुछ इस तरीके से BiggBoss Show को ही ट्रोल कर रहे हैं, लोगों को एपिसोड बोरिंग लग रहा है। सबसे बड़ी बात, जब कोई भी एपिसोड बोरिंग हो जा रहा है तो इसमें शामिल होने वाले लोग क्यों कुछ नहीं बोलते हैं। बात करें अगर salman khan की, तो salman जिस तरह का तजुर्बा रखते हैं इस इंडस्ट्री में, उन्हें स्टेज पर कदम रखते ही कुछ सेकंड्स में ही पता चल जाता है कि ये Show क्या होने वाला है और लोगों को पसंद आएगा या नहीं। उसके बावजूद क्यों salman khan ने कुछ नहीं बोला, ये भी एक बड़ा सवाल है।